Hello hello friends, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे हो, खुश हो, स्वस्थ हो। और फ्रेंड अभी टाइम हुआ है सात बजे का, तो मैं नहा ली हूँ और कान्हा जी को भी मैंने उठा दिया है, अभी नहलाया तो नहीं, उठा दिया है। तो थोड़ी सी अभी जो है गाय को लोई वगैरह देनी है, थोड़ी पूजा पाठ करनी है। वो करने के बाद जो है फिर मैं कान्हा जी को भी नहलाऊंगी और बाकी नाश्ता वगैरह सब करूँगी। तो बस अभी मैं पहले फटाफट से नहाई हूँ, मुझे खोलना है अपना व्रत, जो शिवरात्रि का व्रत था वो आप खोलेगा, तो वो मुझे खोलना है। तो बस उसी की तैयारी कर रही हूँ, अभी चलती हूँ मैं।
वो फ्रेंड अभी जो है मैं आ गई हूँ किचन में, और किचन में अभी मतलब सारा सामान ऐसे ही है, नाश्ता वास्ता अभी किसी का नहीं हुआ है। तो रात के जो बर्तन मंजे हुए सभी स्लेब पे ही है, लेकिन इन सब काम को ना बाद में देखेंगे, पहले अपना जो सबसे ज़रूरी काम है मुझे वो करना है। आटा मैंने थोड़ा सा छान लिया है, तो मुझे जो है गाय के लिए लोई तैयार करनी है, जो हम शिवरात्रि से अगले दिन जो है गाय को पूज करके लोई देते हैं, तो वही मैं तैयारी कर रही हूँ। और तो जी आटा मैंने छान लिया है, थोड़ा सा आटा गूंद लूँगी मैं, टाइट सा ही मुझे आटा गूंदना है, ज़्यादा पतला नहीं गूंदना है। और गूंदने के बाद जो है मुझे इसकी सात लोइयाँ बना लेनी है। सात लोइयाँ मैंने बना ली है। इस लोई पे जो है मुझे थोड़ा सा लगाना है घी, तो उंगली की सहायता से मैं सारी लोई पे जो है घी लगाऊंगी, थोड़ा सा मीठे में लगाऊंगी मैं, गुड़ हो या फिर चीनी हो और ये नहीं हो तो मैंने जो है चुलाई के लड्डू बनाए हुए थे मीठे में, वो लगा दिए। ये ही हमारा प्रसाद था कल का शिवरात्रि का, तो वो ही मैंने लगा दिया है। इन सबको जो है अभी मुझे लेकर चलना है मंदिर में, तो पहले मैं पूजा करूँगी, उसके बाद जो है मुझे ये सारी लोइयाँ गाय को देनी है। वो फ्रेंड अभी मैं आ गई हूँ मंदिर में। पूजा का जो बर्तन है वो मैंने साफ़ कर लिया था, जो जल का लोटा है वो भी मैंने साफ़ कर लिया था। तो अभी सबसे पहले जो है दिया बत्ती करेंगे, धूप दिखाएंगे, उसके बाद जो है मुझे ये लोइयाँ पूजनी है, मतलब पानी का हाथ लेकर के, जल लेकर हाथ में उसे सात बार जो है इनके ऊपर फेर करके तभी जो है हमारी ये पूजा कंप्लीट होगी। दिया मैंने जला लिया है और अभी जो है मुझे करनी है आरती शिव जी की और गणेश जी की, दोनों की मैं आरती करूँगी। और उसके बाद जो है ये जो लोटे का जल है ये मुझे सूर्य देवता को जो है अर्घ देना है। आज संडे का दिन है इसलिए मैं सूर्य देवता को ही दूंगी, वरना जो है नॉर्मली पूजा में हम तुलसी महारानी को भी दे देते हैं। तो जी पूजा हमारी कंप्लीट हो गई है, जल मैंने दे दिया है। अभी मैं जो है चलती हूँ नीचे ये लोइया गाय को देने के लिए। और फ्रेंड मैंने पूजा कर ली है और उसके बाद जो है, और आज ना बच्चे अंदर नहीं सोए थे क्योंकि अब ना गर्मी होने लगी है और अंदर ना मच्छर बहुत ज़्यादा लगने लगे हैं।
तो अभी पंखे में डायरेक्ट सोएंगे तो पंखे की हवा भी हमें नुकसान ही देगी और मम्मी जी को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है पंखे के नीचे लेटने में। तो बस यही सोचा था कि चलो सारे ना आज हॉल में लेट जाओ, क्योंकि अब थोड़े बहुत दिन बाद जो है सबकी खाट वैसे भी हॉल में ही आनी है। तो जी रात ये सब लेटे थे हॉल में ही, और बच्चे देखिए वंश तो उठ के चला गया है, प्रियांशु भी उठ के चला गया है, मम्मी जी भी अपने बिस्तर में ही है। तो बस मैं ये है मच्छरदानी उतारूँगी पहले तो, और उसके बाद जो मुझे ये सारे बिस्तर जो है उठा करके रखने हैं, उसके बाद जो है मम्मी जी को नाश्ता दूँगी, खुद भी नाश्ता करूँगी। इसी बीच पूजा करने के बाद जो कान्हा जी को भी नहला दिया था। और फ्रेंड वैसे तो मैं रोज़ पहले ही नहलाती हूँ, लेकिन आज ना मुझे ये पूजा जो है शिवरात्रि के उसमें करनी थी, इसीलिए पूजा ज़रूरी थी और गाय को ये लोई देंगे, क्योंकि इससे पहले ना मैं चाय नहीं पी सकती थी और मुझे ना ज़्यादा लेट चाय पीने की बिल्कुल भी वो नहीं है। थोड़ी सी भी लेट होती है मुझे चाय में तो मेरे ना सर में दर्द होने लगता है। तो कोई भी व्रत होता है, वैसे तो मैं पहले दिन निकलने से पहले पहले, सूर्य देवता के निकलने से पहले पहले चाय पी लेती हूँ, लेकिन आज मैंने नहीं पी थी, इसीलिए थोड़ा सा जल्दी ही मैंने जो है नहा करके पूजा कर ली थी। तो मम्मी जी भी उठ चुकी है, अभी सबकी मच्छरदानी उतार देंगे, बिस्तर उठा करके रखेंगे, उसके बाद जो है फिर यहाँ सारे में झाड़ू झाड़ू लगाएंगे। फ्रेंड ऊपर का हमारा सारा काम निमट चुका है सुबह का। तो जी पोछा भी अलगा लगा लेगी, झाड़ू वहाँ लग चुकी थी, अभी मैं आई हूँ नीचे, तो अभी मुझे नीचे जो है झाड़ू लगानी है। अंदर भी झाड़ू हो चुकी है और जी डस्टिंग वगैरह भी हो गई है, अंदर बरामदे में भी और बैठक में भी। तो अभी जो है मुझे आंगन में झाड़ू लगानी है। तो सारे बच्चे जो है, सारे बच्चे नहीं है, बस दो ही बच्चे हैं <laughs> तो मम्मी जी के पास बैठे हुए हैं और बस मैं इधर जो है झाड़ू लगा रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद जो है मुझे पातना है गोबर, क्योंकि अभी ना थोड़ा सा दिन कैडे होने लगे हैं तो ज़्यादा धूप में ऊपर बैठा नहीं जाता। तो मैं कोशिश यही करती हूँ कि पहले ना जल्दी जल्दी से काम करके जो ऊपर धूप वाले काम है वो निपटा लूँ, क्योंकि नीचे का काम जो है पोछा में थोड़ा लेट भी लगा लूँगी चल जाता है, क्योंकि वो तो अंदर ही अंदर लगना है। लेकिन जो धूप वाले काम है बस यही कोशिश रहती है कि पहले वो कर लूँ मैं। तो बस झाड़ू लगाने के बाद जो है तुरंत मैं ऊपर ही जाऊँगी, तो फिर मैं पाथूँगी गोबर। ऐसा। और ये हो रहा है ऐसा काम, मतलब जिन्ने में को ना लगे ऊपर से सीधा नीचे खाट पे गिर जा रही, क्योंकि अब रजाइयों का मौसम चले गए, अब आ गए हैं हल्के हल्के ब्लैंकेट, तो वे उड़ जाते हैं। और ऊपर ना टीले लग रहे, सबकी रजाई ऐसी रखी, तो आज ना संदूक को मैं लगाऊंगी ऐसा, ऊपर से नीचे पार्सल हो रही है।
क्या करती? हाँ ज़रूर पी रही, तेरी अम्मा ने कभी आज तक पिया?
ना मन्ने कद क्या पिया।
वैसे इसका जब भी जी करा, जब इसे ठा कर ले आया टंडे बोरी से को।
जी कर
अजय भी लेकर ऐसी चिलम कहाँ है?
चिलम की है।
हमारा कहीं बड़ा बुढ़ा नहीं, तेरा जी करा है भर के देने को। किसी बड़े बुढ़े को ऐसे को बोला नु आ जाओ, मैं तुम्हें हुक्का भर भर के चिलम भर भर के दूँगा। <laughs> हमारा एक हुक्का है बहुत पुराना। हटा फिर। ये देखो पंचों में सवार ऊपर ही। वो देखिए, वो हटा रहा है भैंसों का गोबर जो कट रहा। आज तो बरगुल्ले पाथ लो।
हाँ तो पंद्रह दिन।
अब तो थोड़े से दिन रह गए, पंद्रह के दिन रह गए, और पाथूँगी नीचे ही, नहीं तो ये ऊपर तो फोड़िया बंदर भी ये भी नीचे ही है, तख्ते को मैं ठा कर रख दिया करूँगी फिर।
वो फ्रेंड अभी दोपहर का जो है खाना पीना हो गया है, अलका बिना भी रेस्ट ही कर रही, मैं कह रही मैं ना थक गई, सुबह से आराम नहीं करा। तो मैंने भी जो है अपना सारा काम निपटा ही लिया है। और आज ना मैंने यही करा है कि थोड़े से ना ठंडे कपड़े जो है हमें निकालने हैं, और जो ये कुछ कपड़े तो मैंने गर्म रख दिए थे अंदर बैग में भर भर के, लेकिन थोड़े से बहुत जो है मैंने रख लिए थे। लेकिन अब क्या मुझे क्या करना पड़ेगा, जो मुझे ठंडे कपड़े निकाल करके अलमारी में लगाने पड़ेंगे, तो जो जितने भी थोड़े बहुत गर्म कपड़े रखे हुए हैं वो सारे मुझे निकालने पड़ेंगे, क्योंकि अलमारी में इतनी जगह नहीं रहती कि गर्म और जो ठंडे कपड़े हैं दोनों एक साथ में रख लूँ, तो पूरी अलमारी ना मतलब घिचमिच सी हो जाए बहुत ज़्यादा। तो कुछ कपड़े जो है गर्म मैंने रखे थे, उन्हें आज मैं सारों को ही निकाल दूँगी। और आज ना ये सारे कपड़े मुझे धुलने हैं, तो जितने भी कॉटन के हल्के गर्मी के कपड़े हैं हल्के हल्के, तो आज मैं सारे वो ही निकाल लूँगी। और इसी के इसी के साथ साथ क्या होगा, जो मेरे बेड में सारे कपड़े फैले पड़े ना, क्योंकि उसमें से निकालते रहूँ रखते रहूँ तो वो रोज़ रोज़ लगाए नहीं जाते, तो आज मैं सारे कपड़े जो है बेड में से निकाल करके और सारे बैगों में अच्छे से तह करके भर के रखूँगी। तो इससे क्या होगा, मेरे बेड की जो है ये साफ़ सफाई भी हो जाएगी, मुझे दोबारा से फिर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी बेड में कपड़े लगाने की। तो ये है मेरा ये काम भी आज साथ के साथ में बढ़ जाएगा। बाकी सफाई जो है मैं एक दो दिन बाद पूरे कमरे की कर लूँगी। तो बस एक सारे बैग जो है मैंने निकाल लिए हैं, जो कपड़े मुझे निकालने थे वो सारे कपड़े मैंने निकाल लिए हैं जो हमारे गर्मी में पहने जाने वाले हैं, और जो मुझे कपड़े रखने के कपड़े थे मोटे मोटे वो सारे मैंने बैगों में लगा दिए हैं। तो बस कुछ ऐसे भी कपड़े हैं जो तन्नू के वंश के छोटे हो रखे हैं, तो वो भी सब मैंने एक बैग में कर लिए हैं, क्योंकि जब किसी को देने होंगे दे देंगे, वरना इनके छोटे छोटे कपड़ों का बाहर रखना कोई फ़ायदा नहीं है। तो बस जी सारे बैग जो है मैंने अच्छी तरह से लगा दिए हैं। बस इन्हें अब जब मैं दोबारा से उसी जगह पे बेड में लगा दूँगी। और बेड ना मेरा अंदर से बिल्कुल अब साफ़ ही हो गया है, क्योंकि जब तक कपड़े खुले हुए दिखते रहते हैं तभी तक लगता है बेड गंदा है, वरना ये बिल्कुल साफ़ ही हो गया। तो मैंने अच्छी तरह से जो है जिसमें चादर बिछाई हुई है उसे ठीक कर लिया है, और आराम से जो है ये सारे बैग सही तरीके से करके लगा दिए हैं। और कुछ कपड़े जो हैं इसमें ऐसे भी थे जो मतलब थोड़े से घिसे हुए हैं, पटे हुए हैं, तो वो सूती कपड़े हैं, वो मैंने अलग ही रख दूँगी इनको, क्योंकि ये है ये थोड़े से पोचे उच्चे में ले लेंगे। नीचे पोचा के कपड़े बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होते हैं, तो बस मैं उन्हें अभी तो है नीचे, लेकिन जब नहीं होगा तो मैं इन्हें ऊपर से निकाल लूँगी और वो मेरे पोचे में काम आ जाएंगे। तो जी देखिए बेड मैंने अपना पूरा सिंगवा दिया है, अब बाहर की साफ़ सफाई रह गई है, बेड की तो मेरी हो चुकी है। तो जी
और ये देखिए फ्रेंड, पूरे जो है आज मैंने सारे गर्मी के कपड़े मतलब निकाल लिए, जो भी एक का कपड़ा रखा हुआ था ना वो सारा ही निकाल लिया, और जितने भी सर्दियों के थे अलमारी में वो आज मैंने सारे उठा कर रख दिए, क्योंकि दो दिन से ना इतनी गर्मी हो रखी है बहुत ज़्यादा, तो मोटे कपड़े बिल्कुल नहीं पहने जाते। इन सबको बस मुझे जो है अभी धोना है, मतलब धोना क्या है, वैसे तो धुले धुलाए हैं, एक बार पानी में को निकाल निकाल के डालना, क्योंकि रखे हुए में ना मुझसे पहने नहीं जाते, थोड़ी सी इनमें स्मेल आवे। तो बस इन्हें एक बार पानी में को निकाल के डाल दूँ और फिर सबसे बड़ा काम रह जाएगा इनका प्रेस करने का।
मैं अभी आ चुकी हूँ बाथरूम में और सारे कपड़े देखिए मैंने इसमें डाल लिए, और कपड़े देख के ना मुझे चक्कर आने को ये हो रहा कि ये इतने कपड़े कैसे धुलेंगे और कैसे ये सिंगवाए जाएंगे। और सबसे बड़ी बात क्या है, जब कपड़े पहनने चलो ना तो हमें ये लगा कि हमारे पास कपड़े ना हैं, लेकिन जब इन्हें धोने का सिंगवाने का टाइम आवे ना तो नू लगा ना कितने कपड़े भर रहे। और बस ये रहा। और वैसे क्या है, मेरे पे सूट नहीं है, मेरे पे ये नहीं है, और फिलहाल भी मैंने तीन चार सूट अभी सिलने के लिए दे रखे। तो यो हाल भैया कपड़ों का है, और ये हाल मेरा नहीं, ये पूरी सारी दुनिया में ही है, सभी औरतों का यही रहा कि हमारे पास कपड़े नहीं है, सूट नहीं है, ये नहीं है। और जब सिंगवाने का नंबर आया, जब दिमाग ख़राब हो जाए बहुत ज़्यादा, तो जी दो दो टब मैंने पानी के भर लिए हैं, एक में को पहले एक में को निकाल लूँगी, फिर दूसरे में को निकाल लूँगी। मशीन मैंने चालू कर ली है। अब एक डेढ़ घंटे में ना मुझे सारे कपड़े ठिकाने पर लगाने हैं। तो जी मैं अब जो मैंने सुबह के कपड़े डाले हुए थे वो तो मैं पहले निकाल दूँगी, और फिर धीरे धीरे, ज़्यादा मुझे ये घुमाने नहीं है, हल्का सा सर्फ डाल रखा मैंने इनमें, और पूरी मशीन भर लूँगी अभी पानी से, और जल्दी जल्दी जो है दो दो तीन तीन मिनट में इन्हें घुमा के और जल्दी जल्दी निकाल करके सुखा के मुझे ये तार तक पहुँचाने हैं। तो जी सारे कपड़े धुल भी गए हैं और सारे कपड़े हमारे सूख भी गए हैं। अभी मैं इनको ले गई हूँ बरामदे पे बाहर, तो सारे मैंने एक साथ लेके आ गई, क्योंकि इतनी दूर से बार बार आने जाने में और मतलब कुछ तो मैंने धोने में थक ली, और कमर की मेरी होगी बहुत बुरी हालत। और फ्रेंड उसी के बीच ना मेरे सारे कपड़े गिल्ले हो गए थे, तो मैंने अपने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं, हाथ मुंह धो करके नहा तो मैं सुबह ली थी, तो मैंने अपने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं अभी। और फ्रेंड एक बात बताऊँ, मतलब बोलना का तो आसान है नहीं कि भाई कोई बात नहीं है, कपड़े को क्या धोना है, कपड़े तो मशीन ने धो दिए, लेकिन मशीन ना खुद नहीं चलती, मशीन को भी चलाना पड़ता है। जितना काम मशीन कर रही थी ना, मैं साथ के साथ ही जितनी देर भी डेढ़ घंटे का मुझे टाइम लगा है, जितनी देर भी मुझे ये कपड़े चलते रहे ना, मैं रेगुलर पूरा पक्का उसी टाइम पे बाथरूम में ही रही हूँ, क्योंकि कभी तो उसमें से डालना, कभी उन्हें निकालना, कभी झकोलना, फिर सूखने वाली में डालना, सूखने वाले में से निकाल करके फिर बाहर ला के डालना। मतलब इतनी देर तक मैं बाहर नहीं आ, वो बाहर बैठ ही नहीं सकी बिल्कुल भी। और मुड़े मुड़े ना मेरी कमर भी बिल्कुल इतनी दर्द करने लगी है बहुत ज़्यादा। और अभी ये कपड़े मुझे सुखाने हैं, और कपड़े सुखाने के बाद ना उसके तुरंत बाद मुझे जाना है अपने जो है ढाई बजे का टाइम हो रहा है, तो मेरे पशुओं का भी टाइम हो रहा है, तो मुझे उन्हें चारा डालने भी जाना है।
हो चुका है शाम का टाइम, तो जी शाम की रोटियां बनने लगी है और खाने में बनाई है आज काली दाल। तो इधर बना रही है रोटियां, तो जल्दी स्टार्ट कर दी। और कपड़े जितने भी तो कुछ तो सूख गए, जो नहीं सूखे हुए मैंने उतार के अंदर डाल दिए, क्योंकि सारे तो सूखने ही नहीं थे, जो ऊपर नीचे डाल रखे थे वो रह गए थे। तो सारे कपड़े उपड़े मैंने उतार दिए। तहनी मैंने बनाई, कमरे में खाट डाल के ना सारे ऐसे ही डाल दिए। तो कल उन्हें देखेंगे उनके साथ क्या क्या होना है। तो आज तो मैंने छोड़ दिया। क्यों रुक के उतार रहे बच्चे आए हैं अभी तो नीचे अपना मन रहे मस्ती ताड़ने। देखिए ये हो रहा बच्चों का। तो चलिए आज के व्लॉग को मैं यहीं पर रोकती हूँ, आपसे मिलेंगे कल नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइए। और वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Radhe Radhe, take care, bye bye.